हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज हम लेके आए एक ऐसा मोबाइल जिसको आप स्मार्ट वॉच या स्मार्ट बैंड की तरह भी पहन सकते हो। गाइस, आज तक आपने देखा होगा कि कोई भी मोबाइल है वो या तो बीच में से फ्लिप होता है या फिर फोल्ड होता है, ठीक है। लेकिन ये है बेंडेबल मोबाइल, तो ये पूरा ऐसे उसको आप सर्कल की तरह बना सकते हो और उसको आप हाथ में स्मार्ट वॉच या स्मार्ट बैंड की तरह उसको पूरा रोटे मतलब पूरा उसको फोल्ड कर सकते हो, पूरा उसको गोल बना सकते हो। तो ये आया है मोटोरोला की तरफ से मोबाइल, तो हम उसको इस वीडियो में आपको दिखाएंगे वो मोबाइल और उसके अंदर क्या-क्या स्पेसिफिकेशन आएगा वो भी हम इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। सो गाइज, मोटोरोला ने ऐसा ये मोबाइल लॉन्च किया है जिसका बैक ऑरेंज है और आप देख सकते हो कि जैसे ही ये मोबाइल गाइज पूरा फ्लेक्सिबल है, इसको आप अगर हाथ में ऐसे रखोगे तो ये पूरा फोल्ड हो जाता है, पूरा बेंड हो जाता है। आपको साइड स्टैंड की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस मोबाइल में। आप इसकी स्क्रीन से ऐसे इसको कुछ कैसे भी तरीके से उसको घुमा के रख के उसको रख सकोगे तो भी ये मोबाइल चलेगा और हाथ में भी इसको पहन सकते हो। देखिएगा इस पूरा सर्कल हो जाता है ये मोबाइल। आज तक का जब मतलब जो सर्किट होती है वो हार्ड सर्किट आती है आज तक के फ़ोन में, लेकिन ये मोबाइल में पूरी अंदर की सर्किट भी फ्लेक्सिबल है, तभी ये मोबाइल पूरा गोल घूम सकता है। आपको ये डिटेल में दिखा सकता हूँ कि ये पूरा मोबाइल बीच में से भी ऐसे फोल्ड हो सकता है और पूरा भी गोल हो सकता है। अगर आपने इसको हाफ फोल्ड किया तो जो आधा उसको मतलब बैंड किया है तो उसमें भी आप फ़ोटो खींच सकते हो, कोई भी एप्लीकेशन चला सकते हो, गेम खेल सकते हो। मतलब आप किसी भी तरीके से इस मोबाइल को ऐसे घुमा लो, लेकिन उसमें उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, सारी चीज़ें अच्छी तरीके से चलेगी। इस टाइप का ये मोबाइल दिखाया गया है। गाइस, ये फ्यूचर का मोबाइल है, तो आज के ज़माने में हम फ्लिप फोल्ड यूज़ करते हैं, लेकिन ये अभी नेक्स्ट फ्यूचर में आपको ये मोबाइल मिलेगा जो जिसको आप किसी भी तरीके से ऐसे कहते हैं मिचड़ मचोड़ सकते हो, लेकिन इसको कुछ नहीं होगा। तो गाइज ये देखो, आप इसको वापस सीधा भी कर सकते हो, इसको फोल्ड भी कर सकते हो। अभी आपको आपने इसको हाथ में लगा दिया और हाथ में उसको पूरा ऐसे हाथ के हिसाब से गोल कर लो तो वो गोल हो जाएगा। आपको वॉच भी मिलेगी, स्मार्ट बैंड का पूरा मज़ा मिलेगा, पूरा आप हाथ में से पूरा मोबाइल यूज़ कर सकते हो आज, क्योंकि आपका जो मोबाइल है वो आज तक आप पॉकेट में रखते थे या फिर कहीं पे भी रखते थे, लेकिन हाथ में कभी भी उसको नहीं पहना है मोबाइल को। तो ये मोबाइल को गाइज आप हाथ में पहन सकते हो, आप इसमें लाइव गेम भी खेल सकते हो, कोई भी गेम हो आप इसको इसको खेल सकते हो और ये वॉच का भी रिप्लेसमेंट बन जाएगा। गाइज इसका स्पेसिफिकेशन की बात करें तो flexible P O L E D screen display concept phone आ गया है इस मोबाइल में। गाइस ये मोटोरोला का जो मोबाइल है, मोटोरोला बेंडेबल मोबाइल, तो इसमें आता है flexible P O L E D display.
गाइस अभी तक के आपने जो डिस्प्ले देखा है उसमें क्या होता था, फ्लिप होता है, फोल्ड होता था, तो बीच में से वो फोल्ड होता है, ठीक है। और दोनों जो दो हार्ड साइड होती है वो फ्लैट होती है और वहाँ से वो जो सर्किट होती है वो बीच के साइड में से वो सर्किट में जो फंक्शनलिटी होती है, ठीक है, वहाँ पे हिंज आता है तो हिंज की ओर से ही सिर्फ आ, वो स्क्रीन बेंड होता है। सर्किट तो दोनों साइड होती है वो हार्ड ही रहती है। लेकिन ये ऐसा पहला मोबाइल है जिसमें सर्किट भी पूरी तरीके से फ्लेक्सिबल है। तो ये एक नेक्स्ट जनरेशन है, क्योंकि आज तक हमने जो भी सर्किट देखी थी मोबाइल की और आज तक हमने जो भी मोबाइल हम हमारे दिमाग में सोच सकते हैं तो हमें ऐसे ही सोच आती है कि मोबाइल जो होता है वो वैसे हार्ड होता है। लेकिन आपने कभी ऐसा सोचा था कि पूरा फ्लेक्सिबल मोबाइल आएगा? गाइज ये मोबाइल को कब अनाउंस किया गया? तो गाइज ये एनुअल जो लिनोवो टेक वर्ल्ड 2023 है अक्टूबर 24 को हुआ, ठीक है, इसी साल अक्टूबर 24, ठीक है, 2023 लिनोवो टेक वर्ल्ड वहाँ पे इस मोबाइल को डेमोन्स्ट्रेट किया गया है। जल्दी ये मोबाइल लॉन्च होने वाला है और जब भी ये मार्केट में आ जाएगा तो ये पूरा मतलब हिला देगा मोबाइल इंडस्ट्री को। क्योंकि गाइस ये एक बात आप सोच लो, अभी क्या होता है कि जो मोबाइल है वो हार्ड होता है तो ऐसे गिर जाता है तो उसमें क्रैक पड़ जाती है या फिर वो कहीं से भी टूट फूट जाता है, उसका बैक टूट जाता है, उसकी साइड की फ्रेम टूट जाती है, या फिर उसके ऊपर से कुछ चल जाए तो वो पूरा बेंड हो जाता है, फिर उसको सीधा करना नामुमकिन हो जाता है। कई बार उसके बीच की सर्किट भी टूट जाती है या फिर पीछे का जो बैक होता है वो टूट जाता है। लेकिन ये खुद ही मोबाइल फ्लेक्सिबल है तो अगर किसी ने उसको बेंड भी कर दिया तो अपने आप वो सीधा हो सकता है। अगर हम बात करें तो इसमें आ जाता है new smartphone form factor has a full H D P O L E D screen. Guys जो इसमें स्क्रीन आती है वो फुल एच डी स्क्रीन आती है, full H D plus screen है। तो गाइस ये जो स्क्रीन है वो पूरी तरीके से फ्लेक्सिबल है, पीछे की जो सर्किट होती है, ठीक है, वो भी पूरी फ्लेक्सिबल है और बैक है वो भी पूरा फ्लेक्सिबल है। तो गाइस आप सोचो कि अभी तक आपने जो बैक मटेरियल देखा है, ठीक है, वो क्या आता है कि जैसे कि ग्लास का पीछे शाइनिंग आ जाता है या फिर मैट लुक आ जाता है या फिर मेटालिक बॉडी आ जाती है या फिर प्लास्टिक बॉडी पीछे की साइड आती है। लेकिन इसमें ऐसा तो कैसा मटेरियल यूज़ किया है कि वो पूरा पीछे से भी फोल्ड हो जाएगा तो भी उसको कुछ नहीं होगा। तो ये नेक्स्ट जनरेशन मटेरियल है, नेक्स्ट जनरेशन का कंसेप्ट है। गाइस ये मोबाइल बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाला है क्योंकि मोटोरोला ने ये मोबाइल लॉन्च होने वाला है, वो जल्दी लॉन्च होगा, वो उसका थोड़ा आपको प्रीव्यू दिखा दिया है। बेंड बैकवर्ड गाइस, अभी तक आपने जो भी मोबाइल देखा है, ठीक है, या या तो वो फ्लैट होता है और दूसरा तरीके से दो मोबाइल आते हैं, एक फ्लिप मोबाइल आता है जो जो आ, मतलब सीधा होता है और उसको बीच में से फ्लिप कर से वो इतना छोटा हो जाता है, तो वो आगे की साइड पे फ्लिप होता है स्क्रीन, ठीक है। और फोल्डेबल मोबाइल आता है, उसमें भी क्या होता है कि ऐसे स्क्रीन होता है और उसको ऐसे ओपन करते हैं तो टैबलेट हो जाता है, तो वो भी स्क्रीन का आगे का साइड फोल्ड होता है। लेकिन ये मोबाइल में एक नई चीज़ है जो बैकवर्ड साइड पे बेंड होता है, क्योंकि जो सर्किट वाला पार्ट है, ठीक है, आज तक कोई कंपनी उसको बेंड नहीं कर पाई है क्योंकि सर्किट हार्ड होती है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, पूरा का पीछे का बॉडी पीछे की साइड आप उसको फोल्ड कर सकते हो। मतलब आप, आपको अगर आप सोचो कि आपको अगर वॉच पहननी हो या फिर मोबाइल पॉकेट में नहीं, नहीं डालना हो, आपने कोई मतलब वॉच देखनी हो तो मोबाइल को ही आपने वॉच की तरह पहन लिया तो इतना बड़ा डिस्प्ले भी आ जाएगा, कॉल भी उसमें आ जाएगा, सारी कुछ चीज़ इसमें हो जाएगी, वाईफाई भी आ जाएगा, ब्लूटूथ भी आ जाएगा। अभी ये इसका है wrap around your wrist as a wrist band and a smart watch. जैसा कि हमने बताया कि आप अभी क्या करते हो कि ट्रैकिंग के लिए स्मार्ट वॉच यूज करते हो या फिर स्मार्ट बैंड यूज़ करते हो, और उसका उसके लिए क्या होता है, आप मोबाइल पॉकेट में मोबाइल रखते हो और उसका ब्लूटूथ से पेयरिंग करते हो वॉच के साथ, और फिर वो वॉच को पहन के आप एक्सरसाइज करते हो, फिर वो वॉच का डेटा मोबाइल में जाता है और आपको पूरा पता चलता है। लेकिन कोई ऐसा बोला कि आपको मोबाइल ही मैं ऐसा दे देता हूँ जिसको आप हाथ पे पहन सकते हो, आप एक्सरसाइज करो, मतलब वॉकिंग करो, कुछ भी करो, वो सारा कुछ उसमें ही रिकॉर्ड हो जाएगा। आपको ना ही कोई ब्लूटूथ को पेयरिंग की ज़रूरत पड़ेगी किसी चीज़ के साथ, वो अपने आप को खुद ही आपका पूरा फ्लेक्सिबल मोबाइल है। तो कई बार क्या होता है कि आप लगेज में है तो ठीक है, तो लगेज में आप कहीं पे ट्रैवल कर रहे हो तो मोबाइल बहुत हार्ड केस होता है, तो उसको आप कहीं पे रख दो तो उसको टूट फूट जाने का डर लगता है। लेकिन मोबाइल फ्लेक्सिबल आप लगेज में कहीं पे भी डाल दो, रिंग लगा दो, उसको ढूंढ लो, क्योंकि अगर अंदर उसके ऊपर कुछ रख भी दिया तो भी वो बेंड हो जाएगा, उसको कुछ टूटेगा नहीं अंदर। Display concept can be position in several stand mode guys, ये जो चीज़ है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी के टाइम में क्या होता है कि हम जो भी मोबाइल है उसके लिए हमें मोबाइल स्टैंड यूज़ करना पड़ता है। बहुत सारी कंपनी के मोबाइल स्टैंड आते हैं, कई आते हैं कि जैसे कि डेस्क पे रखने के स्टैंड आते हैं और उसमें होल्डर होता है मोबाइल का, वहाँ पे मोबाइल रखना है। कई क्लैंप्स आते हैं जो बेड पे आप लगाते हो और मोबाइल को रात में वीडियो देख सकते हो, या फिर आपको कुछ क-, और, और स्लांट करके पिरामिड जैसे आते हैं जहाँ पे आप मोबाइल रखते हो और वहाँ पे भी उसको स्टैंड बना सकते हो। लेकिन ये मोबाइल ऐसा है कि उसको खुद ही वो, वो खुद ही स्टैंड बन जाएगा। मतलब आप उस, उसको किसी भी जगह से ऐसा फु-, अ, बेंड कर दो पीछे की साइड पर और उसको रख दो, तो वो ऐसे ऐसे शेप में पूरा ऐसे शेप में उसको खड़ा कर सकते हो, वो अपने आप खड़ा रहेगा। Stand Android phone experience in a flat position. जैसे कि स्टैंडर्ड एंड्रॉयड फ़ोन होता है वो क्या होता है, जैसे कि ये देखो पूरा बॉडी होता है, ठीक है, आगे की साइड बॉडी होता है, तीन बटन होता है, ठीक है, फिर साइड में फ्रेम आता है, उसके नीचे स्क्रीन आ जाता है, उसके नीचे क्या आता है गाइस, सर्किट आती है, सर्किट के नीचे बैटरी आती है और बैटरी के नीचे उसका बैक कवर आता है मोबाइल का। तो इतने सारे स्टेप होते हैं तब एक स्टैंडर्ड मोबाइल बनता है। लेकिन ये फ्लेक्सिबल मोबाइल में क्या होगा कि आगे का जो है, ठीक है, वो फ्लेक्सिबल है, साइड की फ्रेम भी फ्लेक्सिबल है, स्क्रीन भी फ्लेक्सिबल है, उसके नीचे की जो सर्किट दिखाई है वो भी फ्लेक्सिबल, बैटरी दिखाई तो बैटरी भी फ्लेक्सिबल और पीछे का बैक भी फ्लेक्सिबल। तो जब सारी चीज़ें फ्लेक्सिबल हो गई तो खुद ब खुद मोबाइल भी पूरा फ्लेक्सिबल हो जाएगा। तो ऐसा आने वाला है मोटोरोला का बेंडेबल मोबाइल। अगर हम बात करें तो इसको बाईपॉड मोड पे भी रख सकते हो, जैसे कि ये फ्लैट मोबाइल है, ठीक है, तो फ्लैट मोबाइल को आप ऐसे भी रख सकते हो, ठीक है, फ्लैट मोबाइल को ऐसे नहीं रख सकते क्यों, लेकिन ये, ये जो मोटोरोला का पीछे के साइड बेंडेबल मोबाइल है तो इसको ऐसे बाईपोड की जैसे रख सकते हो। तो उससे क्या होगा कि जैसे कि आपने उसको पीछे से बेंड कर दिया, ठीक है, और कोई भी चीज़ जैसे, जैसे कि अलार्म सेट कर दिया या फिर कोई मूवी सेट कर दी, तो आपको उसके लिए स्टैंड अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं। अलार्म बजेगा आपको, वो आपका जो डेस्क क्लॉक है उसके जैसे मोबाइल को रख दिया, या फिर किसी और शेप में मोबाइल को बैंड करके रख दिया, या फिर कभी मूवी देखना हो तो मूवी के जैसे स्क्रीन है तो उसको बेंड करके रख दिया। तो किसी भी सरफेस पे, मतलब अभी क्या होता है कि फ्लैट सरफेस हो उस पर आप स्टैंड रखो मोबाइल होल्डर और उसके ऊपर मोबाइल रखो। और कई बार क्या होता है मोबाइल होल्डर हिल जाता है तो मोबाइल भी गिर जाता है। लेकिन अगर स्टैंड की ज़रूरत नहीं है, जैसे भी आड़ी सरफेस हो, सीधी सरफेस हो, ठीक है, स्लांट सरफेस हो, लेकिन मोबाइल अपने हिसाब से बेंड हो जाएगा तो वो कितना अच्छा रहेगा। अगर आप इसकी स्क्रीन की बात करें कि कितनी बड़ी स्क्रीन मिलेगी, तो 6.9 इंच की सेल्फ स्टैंडिंग स्क्रीन मिलेगी। गाइस ये मोबाइल ऐसा है कि खुद ब खुद खड़ा रह सकता है। अभी के टाइम में क्या होता है, या तो आप, आपको मोबाइल को डेस्क में रखना होता है या फिर होल्डर पे रखना होता है, लेकिन ये मोबाइल अपने आप खड़ा रह सकता है। ऑलमोस्ट सेवन इंच की स्क्रीन मिल जाती है। और अगर आप इसको बैंड भी बना दोगे, ठीक है, हाथ में इसको पहन लोगे, तो भी एटलीस्ट आपको 4.6 इंच की डिस्प्ले स्क्रीन मिल जाती है। जैसे कि आपने उसको डेस्क पे बैंड करके रख दिया तो वो क्या हो जाएगा कि 4.6 इंच की स्क्रीन भी आप एक, एक जैसे कि ऐसा फोल्ड हो गया तो एक साइड पे तो आपको पूरा दिखेगा 4.6 इंच की स्क्रीन, और अगर हाथ में पहन लिया तो, तो आप पूरा मोबाइल को ही ऐसे यूज़ कर पाओगे। तो इच्छी इतना अच्छा मतलब कंसेप्ट है। अगर हम बात करें कि इसमें और कौन सी चीज़ डाली गई है, तो जैसे कि हम आज के ज़माने में एआई का बहुत इम्पोर्टेंट है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो इसमें जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फीचर्स डाला गया है। जैसे कि आप मान लीजिए कि आप अभी के टाइम में मोबाइल में जो वॉलपेपर सेट करते हो ठीक है, तो वॉलपेपर क्या होता है, आप कहीं से भी डाउनलोड कर लेते हो या फिर उसके स्टोर पे मिलता है वो यूज़ कर लेते हो। लेकिन आपने कभी ऐसा सोचा है कि एआई आपको वॉलपेपर बना के देगा? और वॉलपेपर भी ऐसा वैसा नहीं, जैसे कि आज आपने कोई कलर का शर्ट पहना तो वो जो डिज़ाइन है, जैसे कि चेक शर्ट पहना तो उसका फ़ोटो खींचा तो वो एक, एक तरीके से अपने आप वो एआई की मदद से एक ऐसा वॉलपेपर बना देगा जो आपके शर्ट के पैटर्न और कलर से मैच होगा। आपने मान लीजिए आप कोई लेडीज़ हो, कोई ड्रेस पहना है, ठीक है, बहुत ही एक्सपेंसिव ड्रेस पहना है और उसमें एक यूनिक डिज़ाइन है, तो आप अपने मोबाइल से उस ड्रेस का फ़ोटो खींच लो और फिर जनरेटिव एआई का यूज़ कीजिए इस मोबाइल में, तो वो ड्रेस के हिसाब से और वो ड्रेस के डिज़ाइन के हिसाब से आपको वॉलपेपर ये मोबाइल बना के देगा और आप उसको सेट कर सकते हो। मतलब हर रोज़ आप जो कपड़े पहनोगे उसके हिसाब से वो वॉलपेपर बना देगा और उसके हिसाब से आप वॉलपेपर सेट कर सकोगे। सो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, ठीक है, और ये मोबाइल अच्छा लगा है, जो नई टेक्नोलॉजी आई है जिसमें ये मोबाइल को बेंडेबल मोबाइल बताया गया है, गाइस याद रखना MotoRola Bendable Phone, ठीक है, ये नया कंसेप्ट है। तो आपको अगर ये नया कंसेप्ट जान के कुछ नया जानने को मिला है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना गाइस चैनल को। गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम नए वीडियोस लाते रहते हैं, ऐसे ही नई नई टेक्नोलॉजी और उसका डिटेल का स्पेसिफिकेशन भी आपको समय से पहले हम बता देते हैं कि ऐसा चीज़ आने वाला है, ठीक है। तो और आपको आ जाने के बाद भी उसको ओपन करके दिखाते हैं कि ऐसी चीज़ है इसके अंदर, ठीक है। तो इसके लिए अगर आपने ये चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तो आपको बेनिफिट रहेगा कि जैसे ही हम नया वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी और वो वीडियो आप देख सकते हो, ऐसी ऐसी नई टेक्नोलॉजी आप सीख सकते हो, ठीक है। So guys thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye, see you soon.